Let's start the part two video. I hope guys आपका पार्ट वन, अ, पसंद आया होगा। पार्ट वन के आगे आज हम पार्ट टू स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम जैन 2022 दिसंबर 2020 तक के हज़ार क्वेश्चंस कवर अप कर रहे हैं। सो अपना कमेंट में अपने फीडबैक और हर चीज़ देना ना भूलें। Let's start the video.
Facebook ने अभी हाल ही में किस किस और स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन का पेज जो है डिलीट कर दिया है, उनको कोई रीजन भी नहीं बताया। तो ये डिलीट किया है आईएसएसएफ का। What is ISSF? International shooting sports federation. International shooting sport federation का जो पेज है वो डिलीट कर दिया है आपके फेसबुक से। अब बात करते हैं आईएसएसएफ की। ये इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? ब्रसेल्स के अंदर हैं। ब्रसेल्स कहाँ पे है? बेल्जियम के अंदर। क्लियर। और इसके जो प्रेसिडेंट हैं आईएसएसएफ के, उनका नाम क्या है? व्लादिमीर लिसिन। व्लादिमीर लिसिन इनका नाम है। फेसबुक की बात करते हैं तो फेसबुक जो है इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? कैलिफोर्निया के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। मार्क जुकरबर्ग जो है इनके सीईओ हैं, Mark Zuckerberg. Answer is D option बनेगा right answer. Ministry of shipping ने इसका अब जो है नाम क्या रख दिया है? जहाज रानी मंत्रालय का नाम अब रख क्या दिया गया है? तो ये रख दिया गया है ministry of ports shipping and waterway. बंदरगाह, जहाजरानी और जल मार्ग मंत्रालय जो है नाम रख दिया गया है। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा। और ये जो है प्रधानमंत्री मोदी ने अनाउंस किया। कब अनाउंस किया? क्योंकि इन्होंने अभी रोपैक्स फेरी सर्विस जो है आपकी लॉन्च करी थी। कहां से कहां तक? Hazira, Hazira and Ghogha, Hazira and Ghogha कहां पे है? गुजरात के अंदर। यहां पे इन्होंने जो है, अ, फेरी सर्विस लॉन्च करी थी, जिसमें 370 किलोमीटर का जो रास्ता है वो 90 किलोमीटर में कवर हो जाएगा बाय सी रूट। क्लियर, ध्यान रखना। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा। और मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट की बात कर रहा हूं मैं, उनका नाम क्या है? मनसुख एल मंडाविया, मनसुख एल मंडाविया। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। कौन सी स्टेट ने रैंक हासिल किया है पहला सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स 2019-20 के अंदर? सस्टेनेबल डेवलपमेंट सतत विकास के अंदर। क्लियर, सत-, सस्टेनेबल का मतलब सतत विकास के अंदर जो है इन्होंने इंडेक्स के अंदर 2019-20 के अंदर अपना रैंक हासिल किया है टॉप पे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जी टॉप 12 स्टेट हैं, ये बॉटम 5 हैं और टॉप 5 और यूटीज हैं। केरल जो है पहले नंबर पे आती है, then Himachal, then Andhra Pradesh. तो पहले तो स्टेट की बात कर रहा है तो आंसर हम क्या टिक करेंगे आपका? Kerala is the correct answer. Clear. Bottom 5 में कौन कौन सी है? बिहार इज द लीस्ट, मतलब बिहार बिल्कुल बॉटम के ऊपर है, बिहार बिल्कुल बॉटम के ऊपर है। क्लियर। और टॉप 5 यूटीज की अगर हम बात करते हैं तो चंडीगढ़ पहले नंबर पे आता है, देन दूसरे नंबर पे पुडुचेरी आता है। ये आपकी, अ, किसके ऊपर बात कर रहे हैं? यूटीज के ऊपर बात कर रहे हैं।
अगर देखो ये पांच दो तीन क्वेश्चन तो यहाँ पे आ गए। अगर आपसे पूछा अच्छा ये बताओ कौन सी स्टेट ने सबसे जो है बिगेस्ट इंप्रूवमेंट दिखाई है, मतलब लास्ट के सालों से बहुत ज़्यादा सबसे ज़्यादा इंप्रूवमेंट किस स्टेट ने दिखाई है, वो दिखाई है उत्तर प्रदेश ने। उत्तर प्रदेश नंबर वन पे है अगर इंप्रूवमेंट की अगर हम बात करते हैं, लास्ट ईयर से इंप्रूवमेंट की बात करते हैं, ध्यान रखना है आपको। Clear, very very important question है। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि आज जो हमारे पास चीज़ है हम उसको ऐसे यूज़ करें ताकि हमारी फ्यूचर जनरेशन जो है, हम फ्यूचर जनरेशन जो है वो उस चीज़ को यूज़ कर सके। So this was the aim. Clear, sustainable development goal का आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा, Kerala is the correct answer. Kerala की अगर मैं बात करूं, केरल की जो कैपिटल है वो है तिरुवनंतपुरम, जहां पे आपका विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर भी है। आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर हैं और पिनारी विजयन जो है यहाँ के सीएम हैं। और अभी जो है केरल के अंदर बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली थी। First elephant, first elephant rehabilitation centre देखने को आपको मिला था, कहाँ पे? कुतूर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। कुतूर डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है आपका एलिफेंट हाथी के लिए रिहेबिलिटेशन सेंटर। और first women international trade centre, मतलब जहां पे लड़कियां काम करेंगे विमेन इंपावरमेंट करने के लिए, तो वो भी केरल के अंदर देखने को मिला था, कोझिकोडे के अंदर, कोझिकोडे के अंदर। और केरल पहली स्टेट बनी है जहां पे आपका फर्स्ट एलएनजी, एलएनजी बस चलेगी, that is liquefied compressed natural gas, और कहां पे वो? कोची केरल के अंदर। और पहला स्पेस टेक पार्क भी बना है, स्पेस टेक पार्क भी केरल के अंदर बना है, वो कहां पे बना है? तिरुवनंतपुरम के अंदर। याद रखने हैं सारे फैक्ट जो मैं आपको बोल रहा हूं। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, Kerala is the correct answer. Clear, ध्यान रखिए कमेंट सेक्शन में सिर्फ अगर आपको आता है तो लिखिए, बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है किसी के साथ, अपना फोकस रखिए पढ़ाई के ऊपर। बहुत बच्चे आएंगे डिस्टर्ब करने के, आपको नहीं डिस्टर्ब होना, आप ध्यान रखिए पढ़ाई की तरफ बस। चलिए जी, कौन सी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है जिन्होंने लॉन्च किया Covid shield plus insurance policy? Covid shield plus बीमा पॉलिसी शुरू करने की घोषणा किसने करी है? तो ये कंपनी है जी आपकी एडलवाइस टोक्यो। एडलवाइस टोक्यो ने जो है ये स्टार्ट किया। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। ऑब्वियसली बात है, इंश्योरेंस के लिए अगर हम बात करते हैं तो हमारी ईडीआई आपको पता होना चाहिए। ईडीआई जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है, insurance regulatory development authority of India, 1999 के अंदर ये बनी थी। और इस टाइम पे इनके जो चेयरपर्सन है उनका नाम क्या है? सुभाष सी, सुभाष सी कुंथिया, शिवा, सुभाष सी कुंतिया। क्लियर। और ईडीआई के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? हैदराबाद के अंदर हैं। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, डी ऑप्शन। कौन से बैंक ने जो है, कौन से बैंक ने second inning tap VRS 2020 scheme launch करी? दूसरी इनिंग टैप वीआरएस मतलब voluntary retirement scheme. Voluntary retirement scheme का मतलब क्या होता है कि जब आप जो है अपनी मर्जी से रिटायरमेंट ले लेते हैं, तो ये किसने, किसने जो है लॉन्च की? ये जो है आपकी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने लॉन्च करी। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा right answer. State Bank of India जो है आपका ये कब बना था? 1 जुलाई 1955 को, 1 जुलाई 1955 को। और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? मुंबई के अंदर हैं। और इसके चेयरमैन, चेयरमैन का नाम आपको पता होना चाहिए, दिनेश खारा।
Dinesh Khara is the new chairperson of the State Bank of India. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा। बीसीसीआई ने राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के लिए जो है किसे नॉमिनेट किया है? बीसीसीआई is the मतलब इनको अवार्ड मिल चुका है board of control board of control for cricket in India, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर है और इसके चेयरपर्सन का नाम है सौरभ गांगुली और जो है डेट्स it. ठीक है, तो अब बात करते हैं राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड की। तो इस टाइम पे जो है चार लोगों को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला था और इसमें राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो है घोषित किसने कौन करता है? Ministry of youth affairs and sports की मिनिस्ट्री घोषित करती है, जिसके मिनिस्टर कौन है? किरण रिजिजू, जो अरुणाचल वेस्ट से जो है सांसद हैं, अरुणाचल वेस्ट से। अब चार लोग कौन हैं? एक तो ऑब्वियसली बात है, इसमें आंसर क्या बनेगा? Rohit Sharma, my favourite hitman. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। लेकिन तीन लोग आपको और भी पता होना चाहिए। वो तीन लोग और कौन थे? एक तो रेसलर थे। रेसलर कौन थे? विनेश फोगाट, विनेश फोगाट, ठीक है। और एक थे विमेन हॉकी कैप्टन जिनका नाम है नाम है that is Rani Rampal, women hockey की कैप्टन रानी रामपाल। और एक थी टेबल टेनिस स्टार जिनका नाम क्या है? मनिका बत्रा, मनिका बत्रा, सॉरी मैं तीन बोला था, टोटल पांच हैं। ये टेबल टेनिस का हो गया। और एक थे पैरा एथलीट, पैरा एथलीट का नाम क्या है? That is Mariyappan Thangavelu, Mariyappan Thangavelu, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। पांच लोगों को ये जो है आपका राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला है। पहले क्या होता था, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड की अमाउंट जो होती थी साढ़े सात लाख रुपए होती थी। अब इस साल से जो है पच्चीस लाख रुपए जो है ये अमाउंट कर दी गई है। तो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड में पच्चीस लाख रुपए अब अवार्ड मिलेंगे। और ऐसा ही हमारा पहले अर्जुना अवार्ड मिलता था। अर्जुना अवार्ड में अमाउंट होती थी साढ़े सात, सॉरी पाँच लाख रुपए और इसकी अमाउंट अब कर दी गई है पंद्रह लाख रुपए। ये भी आपको ध्यान रखना है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। इंडिया का पहला हनी टेस्टिंग लेबोरेटरी जो गुजरात के अंदर होने वाला है वो आपका सेटअप किया गया है कौन से शहर के अंदर, कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर? तो वो है आनंद डिस्ट्रिक्ट, जहां पे आपका ऑपरेशन फ्लड, अमूल इंडस्ट्री वगैरह की बातें यहाँ पे हैं। Anand is the correct answer. तो गुजरात की बात करते हैं तो गुजरात के कैपिटल क्या है? गांधीनगर है। गुजरात के सीएम कौन है? विजय रूपानी। और जो गवर्नर हैं यहाँ पे वो कौन है? आचार्य देवव्रत। और यहाँ पे बहुत सारे नेशनल पार्क हैं, जैसे कि आपका गिर नेशनल पार्क है, black buck national park, wild life sanctuary, gulf of Kutch national park है, Vansda national park, marine national park देखने को आपको मिलता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। और एक चीज आपको और बताना चाहूंगा, गुजरात के अंदर अहमदाबाद के अंदर एक आपके Chitra Bharti, Chitra Bharti film festival, Chitra Bharti film festival Ahmedabad के अंदर देखने को आपको मिला था। और वर्ल्ड का सबसे बड़ा सोलर कॉन्ट्रैक्ट जो है आपका अदानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड के साथ हुआ है गुजरात का, सिक्स बिलियन डॉलर का, सिक्स बिलियन डॉलर का। और ये कहां पे होगा? अहमदाबाद के अंदर लॉन्च होगा, ठीक है। वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट सोलर, सोलर कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो ये अदानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड के साथ अहमदाबाद में साइन हुआ है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, Anand is the correct answer.
नेक्स्ट है जी, मलयालम राइटर हैं एस हरीश, इन्होंने जेसीबी प्राइज लिटरेचर के लिए जीता है और किस नॉवल के लिए? पहली बात तो मैं आपको बता दूं, ये जो जेसीबी प्राइज होता है मलयालम फील्ड के अंदर सबसे हाईएस्ट अवार्ड होता है और ये जो राइटर हैं, ये राइटर जो हैं मलयालम के अंदर लिखा है इन्होंने और ये इसका जो नॉवल का नाम है that is मोस्टेच, यानी कि मूछें। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। अब इसको इंग्लिश में भी ट्रांसलेट किया गया है और इंग्लिश में ट्रांसलेट किसने किया है? जय श्री, जय श्री कालाथिल ने, जय श्री कालाथिल ने इसको ट्रांसलेट किया है। और इसको छापा किसने, मतलब पब्लिश किसने किया है? पब्लिश कम करने वाली जो कंपनी है उसका नाम क्या है? Harper Collins India, Harper Collins India, Harper Collins India. Clear. और एक चीज आपको ध्यान रखनी है, जब जेसीबी प्राइज लिटरेचर का मिलता है मलयालम, मलयालम फील्ड के अंदर, तो उस ओरिजिनल पर्सन को यानी कि एस हरीश जी को कितने रुपए मिले हैं? 25 लाख रुपए, ठीक है। और दूसरी बात है, जिसने ट्रांसलेट किया है, इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है, ट्रांसलेटर को मिलते हैं 10 लाख रुपए। बुक तो सेम ही है ना, लेकिन लिखी तो उसने भी है, तो इसलिए उसको 10 लाख रुपए मिलते हैं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, moustache is the correct answer. Next है जी, पिनाका एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है, सिस्टम है, और ये शिव भगवान की जो है धनुष के नाम पर रखा गया है। तो ये कितने रॉकेट छोड़ता है? 44 सेकंड में। 44 सेकंड में कितने रॉकेट छोड़ता है? तो आप देख लो कितने हैं, 6 और 6। एक बार में ये 12 रॉकेट छोड़ देगा और 44 सेकंड के अंदर। 12 is the correct answer. Clear. और इसको किसने बनाया है? पिनाका को किसने बनाया है? डीआरडीओ ने बनाया है और इंडियन आर्मी को दिया है। DRDO is defence research development organisation और 1958 में ऑर्गेनाइजेशन बनी थी। जी सतीश रेड्डी जो है यहाँ के चेयरपर्सन है। आंसर इसमें 12 is the correct answer, 12। Mario Molina जिनका हाल ही में देहांत हो गया है, इनको नोबेल प्राइज मिला था। किस फील्ड के अंदर नोबेल पुरस्कार मिला था? इनको मिला था केमिस्ट्री की फील्ड में, रसायन विज्ञान की फील्ड में इनको अवार्ड मिला था। और इन्होंने दिखाया था कि जो सीएफसी होते हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, वो क्या करते हैं, ओजोन लेयर को डिप्लीट करते हैं। तो इस चीज़ के लिए इनको अवार्ड मिला था। किसको? केमिस्ट्री की फील्ड में मारियो मोलिना को। इसी इनका देहांत हो गया है अभी रिसेंटली। वर्ल्ड पोस्ट डे 2020 कब सेलिब्रेट किया जाता है? ये सेलिब्रेट किया जाता है 9 अक्टूबर को। 9 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है क्योंकि इस दिन जो है इस्टेब्लिशमेंट हुई थी यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन की। यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन की 9 अक्टूबर 1874 के अंदर जो है इसकी इस्टेब्लिशमेंट करी गई थी। कहाँ पे? बर्न। बर्न कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड के अंदर। और यही इसके यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन के हेडक्वार्टर हैं। क्लियर। और हमारे देश में अगर यहाँ पे देखो वर्ल्ड पूछा है, अगर आपसे पूछ लेता नेशनल पोस्टल डे बताइए, नेशनल पोस्टल डे अगर आपसे पूछता नेशनल पोस्टल डे बताइए, तो आपका आंसर होता 10 अक्टूबर। क्लियर। तो ये बनेगा जी आपका राइट आंसर। आंसर इसमें आ, क्या बनेगा जी आपका D option, 9 October is the correct answer, 9 October.
नेक्स्ट है, कौन सी मूवी जो है विद्या बालन की जिनको एलिजिबल किया गया है ऑस्कर नॉमिनेशन के लिए? ऑस्कर नॉमिनेशन के लिए आपकी शॉर्ट मूवीज के अंदर, शॉर्ट मूवीज के अंदर नॉमिनेट किया गया है किसको? नटखट मूवी को। ये विद्या बालन की मूवी है 2021 की, ऑस्कर, ऑस्कर क्वालिफिकेशन के लिए शॉर्ट मूवी के फील्ड में ये गई है, ठीक है। और प्लस बात करते हैं यहाँ पे जो डायरेक्शन किसने करी थी इस मूवी की, दैट इज शान व्यास ने, शान व्यास ने। और इसको प्रोड्यूस करने वाले कौन पर्सन थे? एक तो विद्या बालन खुद थी, एक्टिंग, एक्टिंग भी इन्होंने करी है विद्या बालन, और प्लस रोनी स्क्रूवाला, रोनी स्क्रूवाला, इन दोनों ने मिलकर जो है इसको प्रोड्यूस किया था। वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपसे पूछा जाए, जैसे हमारी नॉर्मल मूवीज जाती हैं तो हमारी कौन सी मूवी अभी 2021 में, शॉर्ट मूवीज की बात नहीं कर रहा, नॉर्मल मूवी जो होती है हमारी 2-3 घंटे की, तो उसमें 2021 के लिए कौन सी नॉमिनेशन गई है हमारी? मलयालम मूवी गई है जिनका नाम क्या है? जल्लीकट्टू, जल्लीकट्टू मलयालम मूवी है ये, ठीक है। और इसको जो डायरेक्ट किया था वो किसने किया था? That is Lijo, Lijo Jose Pellissery ने, लीजो जॉस पेलिसेरे ने जो है इनको, जो है डायरेक्ट किया था। ऑस्कर के लिए मलयालम मूवी गई है जलीकट्टू। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा right answer, Natkhat. Football writer association के, के अकॉर्डिंग जो है आपका ईयर 2019-20 के लिए फुटबॉलर ऑफ द ईयर का अवार्ड किसको मिला है? ये जो अवार्ड मिला है लिवरपूल कैप्टन जिनका नाम क्या है? जॉर्डन हेंडरसन, इनको अवार्ड मिला है। अ, अ, ये कौन है? लिवरपूल के कैप्टन है, ध्यान रखना, लिवरपूल क्लब के कैप्टन है। क्लियर। इनको जो है नॉमिनेशन किया गया है 2019-20 के footballer of the year award के लिए। क्लियर। फुटबॉल के लिए आपको मैं बताना चाहूंगा कि अभी Asian football, Asian football women cup होगा, विमेन कप एशियन का, वो कहां पे होगा भाई? इंडिया के अंदर 2022 का, ठीक है, इंडिया होस्ट करेगी। और प्लस एक चीज़ और आपको बताना चाहूंगा, इंडिया का, इंडिया का जो फीफा के अंदर रैंक है वो कितना है? 108। क्लियर हो गया आप लोगों को। और फीफा का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? ज्यूरिख के अंदर है। फीफा के जो आपके चेयरपर्सन प्रेसिडेंट कौन है? ज्ञानी इन्फेंटिनो है, ये भी आपको याद रखना है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, जॉर्डन हेंडरसन।